Hello Everyone Welcome to our channel the top everything, दोस्तों इस वीडियो माँ हम बात करने वाले हैं आज तक के Anchor अंजना ऊमकशिआपके बारे में दोस्तों इस वीडियो में इनके Live इस्टाइल बताने वाले हैं तो आप इस वीडियो को and तक देखना वीडियो स्टाट होने से पहले मेरी आप से request है कि आप इस व 12 जून 1975 को राची जाड़कंड में हुआ और 2020 के हिसाब से 45 साल की है अंजना ने अपने स्कूल की पढ़ाई लोरेटो कॉन्वेंट स्कूल राची से की और इसके बाद अंजना ने ओनर्स इन बोटेनी किया दौलत राम कॉलेज डेली इनिवरसिटी से और दोस्तों इन्होंन ओम कशिप के करियर के बारे में अंजना ने पहली जौब देवू मोटर्स में की जहां पर अंजना कॉंसलर थी लेकिन अंजना को ये जौब पसंद नहीं थी फिर एक साल बाद अंजना ने इस जौब को रिजाइन दे दिया और इसके बाद अंजना ने एक NGO में लीगल कॉ किया फिर अंजना ने 2003 में जामिय मेलिय इसलामिय में डिपलोमा जनलिस्ट में एडिमिशन लिया और फिर इसी साल इन्होंने दूरदर्शन के शो आंखो देखी से एज़ जनलिस्ट अपनी शुरुवात की अंजना को शुरू से ही सीधे शब्दों में बात करने की आदत इसलिए अपनी न्यूज में ये काफी तीखे शब्द का परियोग किया करती थी और इसी वज़ा से लोग इन्हें खूब पसंद करने लगे 2003 में ही अंजना ने दूरदर्शन में अपने पस से इस्तिफा दे दिया और जी न्यूज में शामिल हो गई इन्होंने खूब मेह इसके बाद अंजना आज तक में जाने से पहले कुछ समय तक चैनल इस्टार न्यूज के लिए भी काम करती थी उसके बाद आज तक में शामिल हो गई दोस्तों आप हमें कमेंट करके जरूर बताना अंजना ओम कश्यप आपको कैसी लगती है चले मिलवाते हैं आपको पर गेश कश्यप जो की एक IPS ऑफिसर है और अंजना की एक बेटा और एक बेटी है और जैसे कि आप इनकी बेटी को इस पिक्चर में देख सकते हैं अब बात करते हैं जना ओम कश्यप के हाउस के बारे में तो दोस्तों मैं आपको बता दू अंजना ओम कश्यप अपनी फै पास है और डी क्यू फाइफ जिसकी कीमत है दोस्तों 55 लाक रुपे अब बात करते हैं अंजना ओम कश्यप के इंकम के बारे में तो मैं आपको बता दू अंजना ओम कश्यप पर मंद एक कड़ो रुपे इंकम कर लेती हैं बात करें इनके नेट वर्थ के बारे में तो दोस को सब्सक्राइब करके बैल आइकन भी प्रेस कर लेना और हमें कमेंट करके ज़रूर बताना नेक्स वीडियो की सेलबीटी के बारे में चाहते हैं